दोस्तों अभी इस वीडियो में हम इसका iupac name, structure, formula इत्यादि देखेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, आप अपना यहाँ पे इसको समझिए पूरा। पहले साइक्लो शब्द कब यूज़ करते हैं? जब आपका यहाँ पे कार्बन एक रिंग के रूप में आते हैं। और यहाँ पे इस हेक्स शब्द का क्या मतलब है? नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं? सिक्स है। देखिए ये आप अपनी लिस्ट याद कीजिए। हमारे iupac नाम के खूब सारे वीडियो आए हैं, उन्हें चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देखिए और iupac नाम की खुद प्रैक्टिस करें, उसके बाद जो भी आप वीडियो देख रहे हैं उन्हें देखें, जिससे कि आपको समझ आ सके। डायरेक्ट समझ नहीं आता है। अब देखो यहाँ पे कितना कार्बन है, छः कार्बन को हम हेक्स कहते हैं। तो यहाँ पे one two three four five six carbon का मैंने आपका एक साइक्लिक चैन बना दिया है, यानी रिंग बना दिया है। अब देखो यहाँ पे ए एन शब्द आया, ए एन किसके लिए आता है दोस्तों? ए एन ई। वास्तव में क्या होता है? ए एन ई। जब इसके साथ आपका ओ एन ई जुड़ता है तो इसका ई गायब हो जाता है। ये किसके लिए आता है? कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड के लिए आता है। तो देखिए ये छोटे छोटे वर्ड है ना, इनका आपको मतलब पता होना चाहिए कि ये क्यों आ रहा है। ये मतलब कब पता चलेगा? जब आप खुद सेल्फ स्टडी करेंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पे आपकी जो फंक्शनल ग्रुप है उनकी टेबल आपको ये याद होनी चाहिए। यहाँ पे कीटोन है तो कीटोन का सफिक्स क्या यूज़ करते हैं? ओ एन ई। तो यहाँ से इस सफिक्स को देख के आप क्या पहचान जाएंगे कि ये आपका क्या है? कीटोन है। कीटोन का जनरल फॉर्म क्या होता है? R C double bond O R, यानी यहाँ कहीं आपका क्या जुड़ा हुआ है? डबल बॉन्ड ओ, यानी कीटोन जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो हम नाम लिखना शुरू कर देते हैं। देखो नाम क्या लिखेंगे हम, ये आपका रिंग है तो रिंग के लिए हम क्या शब्द यूज़ करते हैं? साइक्लो शब्द यूज़ करते हैं। कार्बन कितने हैं यहाँ पे अभी मैंने बताया सिक्स कार्बन है। सिक्स कार्बन के लिए हम क्या शब्द यूज़ करेंगे? हेक्स। कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो ए एन। कीटोन के लिए क्या आ जाएगा? O N E. नाम क्या बन गया? cyclohexanone. यानी ये जो नाम दे रखा है ये आपका iupac name ही दे रखा है। ठीक है, तो ये छोटी सी जानकारी दोस्तों इसके बारे में। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर।